हाय, चैनल को सब्सक्राइब किया नहीं किया? चलो जल्दी से सब्सक्राइब करो और बेल आइकन भी दबाए, बेल आइकन घंटे भी बजाए, सब्सक्राइब करें, घंटे भी बजाए, जल्दी से करो, फिर मैं सर को भेजता हूं और आपकी क्लास शुरू करते हैं। So hi friends, welcome once again. और आज हमारी पंद्रहवीं क्लास है जो कि बेसिक Spoken English की लास्ट क्लास है। तो आज हमारा टॉपिक भी जो है वो सिर्फ एक दो टॉपिक है, जैसे गेट पढ़ना है, कीप पढ़ना है, स्टार्ट पढ़ना है, स्टॉप पढ़ना है। तो आज का हमारा जो मेन टॉपिक है वो टॉपिक है गेट। क्या है? गेट। तो आज की हमारी आखिरी क्लास है, वीडियो को लास्ट तक देखें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलो बढ़ते हैं क्लास की तरफ। आज का हमारा टॉपिक है गेट। गेट को बहुत सी जगह हम यूज़ करते हैं। मैं तैयार हो रहा हूँ, हम वहाँ भी गेट का यूज़ करते हैं। मुझे मेडल मिला, हम वहाँ भी गेट का यूज़ करते हैं। तो मिलना या करवाना या होना, हम इन तीनों जगह पर गेट का यूज़ करते हैं। कैसे होता है चलो बात करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है गेट, जिसको हिंदी में मिलना भी कहते हैं, होना भी कहते हैं और करवाना भी कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा, गेट को क्या कहते हैं? मिलना, होना या करवाना। मैं कहूँ मुझे मेडल मिला, I got gold medal, I got मिला। गेट की सेकंड फॉर्म गॉट और थर्ड फॉर्म भी गॉट। मुझे मिला, पास्ट वाली क्लास हो गई, आई गॉट गोल्ड मेडल, मुझे गोल्ड मेडल मिला। जी हाँ, तो ध्यान रखिएगा, गेट का मतलब मिलना भी होता है, होना भी होता है और करवाना भी होता है। I got the book, I got the book from him, मुझे जो है उससे बुक मिली, उससे जो है बुक मिली। क्या है? बुक मिली, मैंने उससे, मुझे उससे बुक मिली, पुस्तक मिली। I get newspaper every day, newspaper get मिलना, यहाँ गॉट सेकंड फॉर्म मिली, मुझे बुक मिली। आई गॉट द बुक, किससे? फ्रॉम हिम, उससे। I got the book from him, मुझे उससे बुक मिली। यहाँ I get newspaper every day, get first form, get, get first form कहाँ यूज होती है? जब कोई काम रोजाना होता है। आई गेट न्यूज़पेपर, मुझे अखबार मिलता है। एवरी डे रोजाना, मुझे रोजाना अखबार मिलता है। उसके बाद है I will get my book tomorrow, I will get my book tomorrow, I will get, मुझे जो मेरी बुक है वो कब मिलेगी? कल मिलेगी। विल के साथ कौन सी फॉर्म आती है? First form. I will get, I will get, I will get, I will get my book tomorrow, I will get my book tomorrow. उसके बाद है can I get some sugar, क्या मुझे कुछ चीनी मिल सकती है? क्या मुझे थोड़ी चीनी मिल सकती है? Can I get some sugar, can I get some sugar, can I get some sugar, क्या मुझे थोड़ी चीनी मिल सकती है? गेट मिलना। तो यहां तक हमने पढ़ा गेट का मतलब होता है मिलना। उसके बाद do you get pizza in your city, क्या तुम्हारी सिटी में, देखो डू यू गेट, क्या तुम्हें पिज्जा मिल, डू यू गेट, क्या तुम्हें मिलता है पिज्जा इन योर सिटी, क्या तुम्हें तुम्हारे शहर में पिज्जा मिलता है? Do you get pizza in your city, do you get pizza in your city. जी हाँ, यहां तक हमने पढ़ा गेट का मतलब मिलना। अब बात करते हैं आगे, I am getting ready, I am getting ready, I am getting ready, मैं तैयार हो रहा हूं for office. I am getting ready for office, मैं ऑफिस के लिए तैयार हो रहा हूं। आई एम गेटिंग हो रहा होना, गेट होना और गेटिंग हो रहा है। गेट क्या होता है? होना, और गेटिंग हो रहा है। जी हाँ, उसके बाद है इट इज गेटिंग डार्क, जो अंधेरा हो रहा है, क्या बोलेंगे? अंधेरा हो रहा है। It is getting dark, it is getting dark, अंधेरा हो रहा है। ही इज गेटिंग मैरिड, उसकी शादी हो रही है। ही इज गेटिंग हो रही है, मैरिड शादी, उसकी शादी हो रही है। He is getting married, he is getting married. हाँ, उसके बाद मैं बात करूं ही गॉट मैरिड, उसकी शादी हो गई। गेट की सेकेंड फॉर्म गॉट, हो गई। ही गॉट मैरिड, उसकी शादी हो गई, उसकी शादी हो गई। Are you getting me, are you getting me, मुझे समझ रहे हो, मैं आप तक पहुंच रहा हूं। Are you getting me, are you getting me, are you getting me. हाँ, उसके बाद हम बात करेंगे गेट का, जो बहुत मोस्टली हम यूज करते हैं, ये काम करवा दो, किसी तीसरे व्यक्ति के लिए बात करते हैं, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से किसी तीसरे व्यक्ति के लिए बात करता है। मैंने अपना स्कूटर ठीक करवाया, ठीक करवाया, किया नहीं करवाया। मैंने पत्थर लिखवाया, लिखा नहीं लिखवाया। कोई भी काम खुद ना करके किसी और से करवाना क्या होता है? गेट होता है। कैसे यूज करेंगे? Ram got repaired his scooter, Ram ने जो है अपना स्कूटर ठीक करवाया, करवाया। राम गॉट, गॉट है ना सेकंड फॉर्म, करवाता है राम गेट, और राम ही शीट नेम के साथ वर्ब में क्या लगता है? एस या ई एस, क्या बन जाएगा? राम गेट्स, क्या बन जाएगा? राम गेट्स। तो राम गॉट रिपेयर्ड। अब ध्यान रखना हमेशा जब भी करवाने वाले सेंटेंस बनाए, जब भी कि ये काम करवाया, लिखवाया, भिजवाया, कोई भी ऐसी बात करें, वहां पर गेट के बाद हम थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। चाहे गेट यूज करें या गोट यूज करें, मगर उसके बाद जो आने वाली जो दूसरी वर्ब होगी वो थर्ड फॉर्म में आएगी। किस में आएगी? मैंने लिखा है गेट के बाद जो फॉर्म आएगी वो किस में आएगी? थर्ड फॉर्म में आएगी। राम गॉट, यहाँ गॉट सेकंड फॉर्म है, Ram got, Ram got, Ram got repaired, repaired third form, Ram got repaired his scooter, Ram ने अपना स्कूटर क्या है ठीक करवाया। उसके बाद I get the letter, I get the letter written, I get first form है, फर्स्ट फॉर्म मतलब काम रोजाना होता है। I get the letter written, मैं जो है पत्र लिखवाता हूं, लिखवाता हूं, खुद नहीं लिखता हूं, किसी और से लिखवाता हूं। देखना सेकंड फॉर्म जो दूसरे नंबर पे जो वर्ब आई है वो कौन सी फॉर्म में आई है? थर्ड फॉर्म में। तो ध्यान रखना गेट के बाद करवाना, भिजवाना, लिखवाना, इन वाले इन सेंटेंसेस में गेट के बाद जो दूसरे नंबर पर वर्ब आएगी वो कौन सी फॉर्म में आएगी? जी हाँ, थर्ड फॉर्म में आएगी। So I get the letter written, मैं पत्र लिखवाता हूँ। I get the letter written, मैं पत्र लिखवाता हूँ, मैं पत्र लिखवाता हूँ। उसके बाद होता है you get it done, you get it done, you get it done, तुम जो है ये करवा दो, तुम ये करवा दो, you get it, you get it, करवा दो, you get it done, करवा दो। देखो गेट के बाद जो फॉर्म आई है वो कौन सी फॉर्म में आई है? Do, did, done. Do do की कौन सी फॉर्म आई है? थर्ड फॉर्म। तो याद रखना, करवाने वाले, लिखवाने, कोई भी काम जो हम एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात करेगा, वहां गेट के बाद जो दूसरे नंबर पे वर्ब आएगी वो थर्ड फॉर्म में आएगी। जी हाँ, ये हमारी आज की क्लास होती है। अब हम बात करते हैं get on, get off. Get on क्या होता है? चढ़ना, बस में चढ़ना गेट ऑन, बस से उतरना गेट ऑफ, गेट ऑन चढ़ना, गेट ऑफ उतरना। क्या होगा? गेट ऑन चढ़ना, गेट ऑफ उतरना। जी हाँ, गेट ऑन चढ़ना, गेट ऑफ उतरना। जी हाँ, मैं एक बार फिर से रिवाइज कर रहा हूँ। गेट का यूज हम मिलने के लिए भी करते हैं। मुझे कोई चीज मिली, समझ आ रहा है, मिली, मिली, आई एम गेटिंग, मिल रही है, I am getting, I am getting newspaper daily, मुझे जो है रोजाना अखबार मिल रहा है। समझ रहे हैं आप? तो कोई चीज मिल रही है वहां भी गेट का यूज करते हैं हम। होना किसी भी चीज के लिए, सब्जी ठंडी हो रही है, बादल हो रहे हैं, बारिश हो रही है, हो रही है, इट इज रेनिंग, मैं तैयार हो रहा हूं। होना यहां पर क्या यूज करेंगे? मैं तैयार हो रहा हूं, आई एम गेटिंग रेडी। किसके लिए? ऑफिस के लिए। I am getting ready for office, I am getting ready for office. जी हाँ, उसके बाद मैं बात करूं, गेट का यूज करवाने के लिए भी होता है, बट उसमें गेट के बाद जो सेकंड नंबर पे जो वर्ब आती है वो थर्ड फॉर्म में आती है। फिर सेंटेंसेस देखिए, आई गॉट द बुक, यहाँ गॉट क्या है? गेट की सेकंड फॉर्म में, मतलब पास्ट है। आई गॉट द बुक, मुझे पुस्तक मिली, फ्रॉम हिम, उससे, मुझे उससे क्या है, बुक मिली, पुस्तक मिली। उसके बाद आई गेट, गेट कौन सी है? फर्स्ट फॉर्म, जो काम रोजाना होता है। आई गेट न्यूज़पेपर, मुझे अखबार मिलता है, एवरी डे, रोजाना, मुझे रोजाना अखबार मिलता है। उसके बाद है आई विल, विल मतलब फ्यूचर, आई विल गेट, मुझे मिलेगा, माय बुक टुमारो, मुझे जो है कल मेरी बुक मिलेगी, I will get my book. जी हाँ, उसके बाद है can I get some sugar, क्या मुझे थोड़ी चीनी मिल सकती है? Can I get some sugar, क्या मुझे थोड़ी चीनी मिल सकती है? Can I get, can I get, can I get some sugar. जी हाँ, उसके बाद है do you get pizza in your city, do you get pizza, क्या तुम्हें पिज्जा मिलता है इन योर सिटी, अपने शहर में। Do you get some pizza, sorry, do you get pizza in your city, क्या तुम्हें तुम्हारे शहर में जो है पिज्जा मिलता है। डू यू गेट, यहाँ तक हमने बात की गेट की मिलने से, तो जब भी हम बात करें कोई चीज़ मिलना, वहां हम गेट का यूज भी करते हैं। जी हाँ, उसके बाद कोई काम होना, मैं हो रहा हूँ, मैं जो वो गुस्सा हो रहा है, he is getting angry, he is getting angry, he is getting angry, तो कोई चीज़ हो रही है, मैं तैयार हो रहा हूँ, I am getting ready, I am getting ready, I am getting ready. जी हाँ, It is getting dark, अंधेरा हो रहा है। It is getting dark, it is getting dark. He is getting married, he is getting married, getting हो रही है, मैरिड शादी, उसकी शादी हो रही है, उसकी शादी हो रही थी। He was getting married, past में ही वॉज गेटिंग मैरिड, उसकी शादी हो रही होगी। He will be getting married, he will be getting married. जी हाँ, टेंस के अकॉर्डिंग हम बदल सकते हैं, बस ध्यान रहे गेट का यूज मिलना, होना या करवाने के लिए किया जाता है। उसके बाद ही गॉट मैरिड, उसकी शादी हो गई। Are you getting me, are you getting me, are you getting, क्या मुझे आप समझ रहे हैं, क्या मैं आप तक पहुंच रहा हूं? Are you getting me, are you getting me, are you getting me. जी हाँ, उसके बाद कोई काम करवाना, उसमें गेट के बाद जो दूसरे नंबर पर वर्ब आती है वो थर्ड फॉर्म में आती है। You get it done, तुम ये करवा दो। You get it done please, you get it done please, तुम ये करवा दो। उसके बाद I get the letter written, मैं पत्र लिखवाता हूँ। यहीं अगर मैं लिखूं पूजा पत्र लिखवाती है, पूजा ही शीट नेम के बाद वर्ब में एस या ई एस, तो गेट के साथ एस लग जाएगा, क्या बन जाएगा? Gets. Pooja gets the letter written, Pooja gets the letter written. Pooja जो है पत्र क्या करती है? लिखवाती है। जी हाँ, किसी और से बात करें, किसी और के बारे में बात करें, अपन एक फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन से थर्ड पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, वहां गेट के, गेट के बाद जो दूसरे नंबर पर वर्ब आएगी वो थर्ड फॉर्म में आएगी। उसके बाद है Ram got repaired his scooter, Ram ने जो है अपना स्कूटर ठीक करवाया, करवाया, करवाया। ध्यान रखना गेट का यूज यहाँ मैं फिर मैंने लिखा है मिलना, होना या करवाना, करवाने के सेंस में भी किसका यूज होता है? गेट का यूज होता है। उसके बाद चढ़ने के लिए बस में चढ़ना, गेट इन, गेट इन, उतरना, उतरना, सॉरी गेट ऑन, चढ़ना गेट ऑन और उतरना गेट ऑफ। क्या बोलेंगे? गेट ऑन, गेट ऑफ। जी हाँ, ये हमारी क्लास होती है गेट। उसके बाद मैं आपको कुछ छोटी छोटी क्लास और बताता हूं, जैसे हमारी क्लास है आज की स्टार्ट। स्टार्ट का मतलब होता है शुरू करना। Can I rub it please? उसके बाद हम बात कर रहे हैं स्टार्ट की। स्टार्ट का मतलब होता है शुरू करना। क्या होता है? शुरू करना। स्टार्ट के बाद हमेशा वर्ब में आईएनजी का यूज होगा, होगा, ठीक है। बोलते हैं ना, कमांड करते हैं, स्टार्ट रनिंग, दौड़ना शुरू करो, कोई भी काम शुरू करो, स्टार्ट के बाद वर्ब में आईएनजी। स्टार्ट स्टडिंग, पढ़ना शुरू करो, स्टार्ट स्टडिंग। स्टार्ट राइटिंग, लिखना शुरू करो, स्टार्ट स्पीकिंग, बोलना शुरू करो। तो शुरू करो, स्टार्ट के बाद वर्ब में आईएनजी। जी हाँ, उसके बाद है स्टॉप।
स्टॉप के बाद भी वर्ब के साथ आईएनजी। दौड़ना बंद करो, स्टॉप रनिंग। बोलना बंद करो, स्टॉप स्पीकिंग। लिखना बंद करो, स्टॉप राइटिंग। जी हाँ, कोई भी काम बंद करो, हम क्या यूज करेंगे? स्टॉप, स्टॉप, स्टॉप रनिंग। देखना बंद करो, स्टॉप वॉचिंग। बोलना बंद करो, स्टॉप स्पीकिंग। जी हाँ, तो स्टार्ट और स्टॉप के बाद वर्ब में कौन सी फॉर्म आती है? वर्ब के साथ आईएनजी आता है। जी हाँ, उसके बाद है कीप, कीप, कीप। स्टार्ट हुआ, स्टॉप हुआ, अब बात कर रहे हैं कीप। देखो कीप का यूज जब कोई काम करते रहो, अगर मैं कीप के बाद वर्ब में आईएनजी का यूज करता हूं तो वहां वो काम होगा करते रहो। करना शुरू करो, स्टार्ट स्टडिंग, पढ़ना शुरू करो। कीप स्टडिंग, पढ़ते रहो। कीप के बाद मैंने वर्ब के साथ आईएनजी का यूज किया, पढ़ते रहो, कीप स्टडिंग। जी हाँ, पढ़ते रहो। कीप स्पीकिंग, बोलते रहो। कीप राइटिंग, लिखते रहो। कोई भी काम करते रहो, वहां हम किसका यूज करेंगे? कीप का यूज करेंगे। पढ़ाते रहो, keep teaching, keep teaching, keep teaching. कोई भी काम करते रहो, क्या यूज करेंगे? कीप। क्या यूज करेंगे? कीप। जी हाँ, उसके बाद बात करते हैं after and while. After, while and before. Before का मतलब पहले, आफ्टर का मतलब बाद में, और वाइल का मतलब जबकि, उसी वक्त। ठीक है, इन तीनों के बाद भी मैं ये रब करता हूं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बिफोर, आफ्टर एंड वाइल। इन तीनों के बाद भी वर्ब के साथ हम आईएनजी का यूज करते हैं। आने से पहले, before come, it's wrong. Before coming, आने से पहले, बिफोर कमिंग। जाने के बाद, जाने के बाद, बाद बिफोर होता है पहले, आप वाइल होता है उसी समय या जबकि, जब, आफ्टर होता है बाद, वाइल हम लिख सकते हैं उसी समय। बिफोर कमिंग, आने से पहले मुझे फोन करना, बिफोर कमिंग, बिफोर कमिंग, जाने के बाद मुझे फोन करना। Please call me after going, after going, after going. तो बिफोर और आफ्टर के बाद हमेशा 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 वर्ब के साथ क्या यूज करेंगे? आईएनजी का यूज करेंगे। फिर बात आती है वाइल। वाइल उसी समय, उसी समय मैं पढ़ा रहा हूं, I am, I am teaching. खाते खाते या खाते समय, while eating, I am teaching while eating. खाते समय या खाते खाते जो है मैं पढ़ा रहा हूं, मैं प-, मैं सो रहा हूं, आई एम स्लीपिंग। जो है मैं ये काम करते करते ये काम कर रहा हूं या फिर उसी समय मैं ये काम कर रहा हूं, वहां हम किसका यूज करेंगे?
वाइल का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? वाइल का यूज करेंगे। मैं तुमसे बात कर रहा हूं वाइल उससे बात करते करते, I am talking to you while talking him, I am talking to you while talking him. जी हाँ, उससे बात करते समय मैं तुमसे भी बात कर रहा हूँ या उसी समय मैं तुमसे भी बात कर रहा हूँ। तो एक काम उसी समय कोई दूसरा काम करते हुए हम वाइल का यूज करते हैं और वाइल के बाद भी हमेशा वर्ब के साथ आईएनजी का यूज करते हैं। जी हाँ, तो आपको एक क्लास समझ आई होगी। आज की हमारी क्लास थी गेट, जहां होना, मिलना या करवाने के सेंस में हम गेट का यूज करते हैं। उसके बाद हमने पढ़ा स्टार्ट, शुरू करो, जिसके बाद वर्ब के साथ आईएनजी आता है। फिर स्टॉप, बंद करो, वर्ब के साथ आईएनजी आता है। उसके बाद कीप पढ़ा, कोई काम करते रहो, वर्ब के साथ आईएनजी आता है। फिर हमने बिफोर पढ़ा, पहले के लिए, उसके बाद वर्ब के साथ आईएनजी आता है। फिर हमने वाइल पढ़ा, उसी समय, उसके बाद वर्ब के साथ आईएनजी आता है। फिर हमने आफ्टर पढ़ा, उसके साथ भी वर्ब के साथ आईएनजी आता है। जी हाँ, तो ये हमारी क्लास होती है। बने रहे मेरे साथ और अच्छी वीडियोस देखने के लिए। Thank you very much.
Hi, I am back. तो उम्मीद करता हूं आपने बहुत एंजॉय किया होगा क्लास में। जी हाँ, तो बने रहे हमारे साथ, मतलब सर के साथ। सर आपको पढ़ाते रहेंगे और भी अच्छी अच्छी क्लास है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और बेल आइकन दबाए ताकि सर की क्लास जैसे ही यूट्यूब पर आए सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मैं भी चलता हूं, बाय।